हाय 2024 के Lok Sabha चुनाव के बाद Haryana और Jammu Kashmir में पहली विधानसभा चुनाव संपन्न हुई। इसके साथ साथ उसके नतीजे भी घोषित कर दिए गए। Haryana में BJP कुल 90 में से 48 सीटों के साथ विधानसभा चुनाव जीतने में कामयाब रही और लगातार तीन बार विधानसभा चुनाव जीतने के साथ साथ पहले से बेहतर सीटों के साथ चुनाव जीतने में भी भाजपा वहां सफल रही है। वहीं Congress ने अपना वोटिंग प्रतिशत को बरकरार रखा और सैंतीस सीटों जीतने में कामयाब रही, जो सरकार बनाने के लिए जरूरत सीटों से नौ सीटें कम थी। बाकी सीटों पर अन्य राजनीतिक दलों ने जीत हासिल की है। वहीं Jammu Kashmir में Congress और Jammu Kashmir National कॉन्फ्रेंस के साथ मिलकर कुल नब्बे में से 48 सीटें जीतने में कामयाब रही और उन्होंने अपने राज्य में सरकार बनाने का भी दावा पेश कर दिया है। वहीं Jammu Kashmir में BJP कुल उनतीस सीटें जीतने में कामयाब रही। यह चुनाव 370 और 35 ए के निरस्त होने के बाद यह Jammu Kashmir में पहला चुनाव था। इसके बाद जल्द ही महाराष्ट्र, नई दिल्ली, झारखंड और बिहार जैसे कई बड़े राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। Haryana चुनाव में सबसे ज्यादा नजर लंबे समय से चर्चा में रहने वाली और दुनिया की बेहतरीन खिलाड़ियों में शुमार उम्मीदवार विनेश फोगट पर थी, जो Congress की तरफ से अपनी सीट जीत हासिल करने में कामयाब रही। Haryana के इस चुनाव में भाजपा के कई पूर्व मंत्रियों को अपने निर्वाचन क्षेत्रों में हार का सामना भी करना पड़ा है, क्योंकि Haryana में कुछ लोगों का मानना था कि इस बार भाजपा को Haryana में जीत हासिल करना बेहद ही मुश्किल होगा, क्योंकि राज्य सरकार के 10 साल और केंद्र सरकार के 10 साल के से ज़्यादा कामकाज के खिलाफ लोगों में काफ़ी नाराजगी थी। लेकिन तमाम मुश्किलों के बावजूद भी भाजपा Haryana में अपनी सरकार बनाने में सफल रही, चाहे वह किसानों का विरोध प्रदर्शन हो, जिसमें 700 से अधिक आम किसानों ने एमएसपी को कानूनी मान्यता देने की मांग को लेकर इस विरोध प्रदर्शन में अपनी जान की कुर्बानी दी है और उनकी सरकार से कई अन्य मांगें भी थी। वे कृषि संशोधन विधेयक का भी विरोध कर रहे थे, जिसके बारे में किसानों का कहना है कि यह एक काला बिल है और यह हमारी उत्पादकता और संसाधनों को कमजोर करेगा। यह किसान विरोध कई वर्षों तक जारी रहा, लेकिन अंततः भारत के प्रधानमंत्री ने घोषणा की कि यह कृषि संशोधन विधेयक वापस लिया जाएगा और यह बिल प्रभावी कतई नहीं होगा। इसके बाद किसानों ने विरोध प्रदर्शन समाप्त करने का भी निर्णय ले लिया।
लेकिन इसके साथ ही ओलंपिक पदक विजेता खिलाड़ी साक्षी मलिक, विनेश फोगाट और कई अन्य खिलाड़ियों द्वारा एक और विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिए, जिसमें पूर्व भाजपा सांसद बृजभूषण पर उत्पीड़न के आरोप लगाए गए और इन सभी आरोपों की अभी जांच चल रही है। उन खिलाड़ियों ने मांग की कि बृजभूषण को तुरंत भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष पद से हटाया जाए और उन पर लगे सभी आरोपों की कार्रवाई भी की जाए। यह तमाम तरह के मुद्दे थे जो यह माना जा रहा था कि Haryana के विधानसभा चुनाव में इसका असर देखने को मिल सकता है। लेकिन सबसे दिलचस्प बात तो यह रही कि नई भारतीय सांसद के उद्घाटन के दिन ही इन खिलाड़ियों ने नई सांसद की ओर मार्च करने का भी फैसला किया था, ताकि उसी दिन वे खिलाड़ी अपने मांगों को लेकर अपना विरोध प्रदर्शन दर्ज करा सके। लेकिन दिल्ली के सुरक्षा बलों ने वहां उन्हें रोककर नई संसद की ओर मार्च करने से मना कर दिया। Haryana चुनाव और Lok Sabha चुनाव से पहले यही स्थिति थी। इन विरोध प्रदर्शनों के खिलाफ कई लोगों की अलग-अलग राय थी, जिनमें से कुछ का कहना था कि ये सिर्फ चुनावों की तैयारी है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। आज हम Haryana और Jammu Kashmir दोनों राज्यों से Congress की अपेक्षाओं के बारे में बात कर सकते हैं। चुनाव से पहले सभी राजनीतिक दलों के पास अपने एक खुद के सर्वेक्षण और रणनीतिक नीतियां होती हैं, जो उन्हें संकेत देती है कि इन चुनावों में उनकी जीतने की कितनी संभावना और क्या है, या वर्तमान क्षेत्र में आप कितनी सीटें जीत सकते हैं या मौजूदा सीटों में से कितने सीटें हार सकते हैं। तो उस परिस्थिति में अधिकांश राजनीतिक दलों के चुनाव के परिणाम के नतीजे कुछ हद तक पता होते हैं। लेकिन हाल के दिनों में सबसे बड़ी चुनौती निजी सर्वेक्षण करने वाले संस्थानों के लिए बनी हुई है, जो खुद को ऐसे संगठन के रूप में लोगों के सामने पेश कर रहे हैं जो चुनाव से पहले सर्वेक्षण करते हैं और मतदान खत्म होने के बाद उस राज्य के चुनाव के नतीजे और उनके प्रभाव के बारे में जानकारी देते हैं। एक तरह से वो सिर्फ कुछ आंकड़ों के जरिए चुनाव नतीजों की भविष्यवाणी करने की बात करते हैं और बताते हैं कि कौन सी राजनीतिक पार्टियां इस चुनाव में कितने सीटें जीतने या हारने वाली है। इस तरह की तमाम तरह की जानकारियां वो देने की कोशिश करते हैं। लेकिन हाल के चुनाव में उनकी ज़्यादातर चुनावी भविष्यवाणियां गलत ही साबित हुई है। भारतीय राजनीति के बारे में भारत के आम नागरिकों की जिज्ञासा किसी भी अन्य देश से ज़्यादा है, क्योंकि भारत के लोगों का मानना है कि सिर्फ एक अच्छी सरकार ही उनके आर्थिक और सामाजिक कल्याण के मामले में उनके जीवन में कुछ बदलाव ला सकती है। ऐसे में Haryana चुनाव में ये निजी सर्वे करने वाली संस्थाएं जो इस तरह की सर्वेक्षण करने में शामिल थी और लोगों तक अपने आंकड़ों को इतने उत्साहित से बता रहे थे कि आम लोगों को भी वास्तविक चुनाव परिणामों में भी ठीक उसी तरह के परिणामों की अपेक्षा करने में लग गए जो चुनावी सर्वे में बताया जा रहा था।
क्योंकि उन्होंने दावा किया कि हमारे पास कुछ आंकड़े हैं जो स्पष्ट रूप से बता रही है कि इस चुनाव में Congress को 50 से 70 सीटें जीतने जा रही है। कई Digital और मुख्यधारा की मीडिया ने भी यही बात कही कि इस बार भाजपा को 20 से 30 सीटें ही मिलेगी, लेकिन इस तरह के सर्वे के मुताबिक चुनाव नतीजे नहीं रहे और वास्तविक नतीजों में भारी उलटफेर देखने को मिली है। Lok Sabha चुनाव लेकर इनकी भविष्यवाणी गलत साबित हुई थी और Haryana चुनाव में भी एक बार फिर से ये लोग गलत साबित होता दिखे हैं। यदि संभव हो सके तो लोगों से अनुरोध किया जाना चाहिए कि वे अपने पहले स्थानीय मुद्दे की पहचान करें। मतदान करने से पहले बुनियादी ढांचे, अर्थव्यवस्था और सामाजिक कल्याण के मुद्दे पर स्वयं निर्णय लें, क्योंकि आपका एक वोट किसी भी अन्य वोट से अधिक मूल्यवान है, क्योंकि आपके द्वारा दिए गए वोट का मूल्य अगले पाँच वर्षों के शासन और लोगों की भलाई पर प्रतिबिंबित होगा। हमारा यह भी मानना है कि आज के वास्तविक मुद्दे की पहचान करना अभी भी आम लोगों के लिए सबसे बड़ी चुनौतियां बनी हुई है, क्योंकि वास्तविक मुद्दे इतने जटिल हैं कि आम लोगों के लिए इसे पहचानना और इसे चुनावी मुद्दे के रूप में प्रस्तुत करना आसान नहीं। जब कई बड़े निजी खिलाड़ी या कंपनियां आम लोगों को प्रभावित करने के लिए इन सभी चुनावों में शामिल होते हैं, ताकि वे वास्तविक मुद्दे पर वोट ना करें, बल्कि उन मुद्दों पर वोट करें जो इन मीडिया, रणनीतिकारों और कई राजनीतिक विशेषज्ञों से प्रभावित होती है। Haryana में लगातार तीन बार हारने के बाद कई नीति निर्माताओं, थिंक टैंक और रणनीतिकारों का मानना है कि Congress को शीर्ष प्रतिनिधि से लेकर निचले स्तर के कार्यकर्ताओं में संरचनात्मक बदलाव करने की भी जरूरत है और साथ ही एक ऐसी संस्थाएं बनाने की जरूरत है जो सिर्फ चुनाव प्रक्रिया के लिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम करे, जिसमें काम करने की प्रक्रिया भी Congress के सिद्धांतों और तरीक, तौर तरीकों पर आधारित हो और ये सारी संस्थाएं जमीन पर लोगों से जुड़ने और लोगों की समस्याओं को सुलझाने में मददगार साबित हो, क्योंकि आज के चुनाव प्रक्रिया में नवीनतम तकनीक, बेहतरीन तौर तरीकों और समय के साथ बदलते लोगों के साथ मिलकर काम करने, जमीन स्तर के कार्यकर्ताओं और निजी कंपनियों की भागीदारी पिछले दशकों की तुलना में ज़्यादा सक्रियता से जमीन पर काम कर रही है। कई राजनीतिक जानकारों का मानना है कि Congress सभी चुनाव जीत सकती थी, जिसमें Congress को कुछ ही अंतर से हार का सामना करना पड़ा है। Congress के पास लगभग सभी उत्तरी राज्यों, पूर्वोत्तर और कुछ दक्षिण में जीतने की पूरी क्षमता है, लेकिन उनके अपने पार्टी संगठन में कुछ संरचनात्मक समस्या हैं और कुछ लोग हैं जो संगठन की परवाह नहीं करते। केवल एक व्यक्ति Congress के मुख्य नेता श्री गांधी Congress द्वारा सामना की जा रही समस्या का या संकट को दूर करने के लिए पर्याप्त नहीं है।
लेकिन फिर भी वे सभी महत्वपूर्ण राज्यों जैसे कर्नाटका, तेलंगाना में अपनी पकड़ बनाए हुए हैं और क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के गठबंधन के साथ कई राज्य सरकारों में उनकी उपस्थिति है। Congress के भीतर संरचनात्मक समस्या को शीघ्र संबोधित किया जाना चाहिए और आवश्यक रणनीति का भी पालन किया जाना चाहिए ताकि सौ साल से पुराने राजनीतिक दल भारतीय राजनीति में और अधिक सक्रिय हो सके, जो उन लोगों से जुड़ सके जिन्होंने, जिन्हें इसकी सबसे अधिक आवश्यकता है। क्योंकि राजनीतिक हस्तक्षेप के बिना कोई भी समाज अपने वास्तविक मुद्दे, आर्थिक चुनौतियां, पर्यावरण चिंताओं और सामाजिक कल्याण को ऊपर नहीं उठा सकता, क्योंकि इन राजनीतिक दलों के पास वो सारे ज़रूरत के संसाधन हैं जो आम लोगों के जीवन को बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें या किसी भी तरह की अन्य सवाल हो तो हमें ज़रूर लिखें।